मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बटन को दबाए उसके बाद इस बेल आकन को दबाना ना भूले हेलो फ्रेंड मैं भी पिन पर साथ आपका अपना यूट्यूब चैनल एसे में स्वागत करता हूं फ्रेंड आज का मेरा टॉपिक है यानि इसका फर्स कोस्टन यह रहा फ्रेंड इस कोस्टन में आने से पहले पहले कुछ में बताना चाहता हूं देखिए अगर ठीटा 1 और दो एंगल है और दोनों एंगल का सम अगर 90 दिगरी हो तो जितना भी वेल्यूज आप देख रहें यहां तक सभी का वेल्यूज वन होगा यानि कोट ठीटा 1 कोट ठीटा 2 का वेल्यूज वन होगा काव जब ठीटा 1 और ठीटा 2 का सम दोनों का जोर 90 दिगरी होगा तो इसक प्रका 10す Divine तीटा तीटा टू न्वैल्यव औसम नवड़ी कोड़ीν होगा, स् नवड़ीे लिफ्वाफ का जब तीटा टू का सम नवड़ी रणका Täकला को स् लड़ीम और स् याषी प्रत्रू तीटा टू का सम नवड़ी merged as इसी प्रकार sin square theta 1 plus sin square theta 2 equal to 1 होगा, जब theta 1 और theta 2 का जोड 90 degree होगा, और आप ये भी जानते हैं, 1060 का value root 3 होता है, और cot 60 का value 1 by root 3 होता है, clear? फर्स कोर्सन देखिए, यहां कहा जा रहा है कि इसका value क्या होगा, वो आपको निकालना है, so friend, सबसे पहले इसमें यहां देखिए, दो angle को खोजिए, जिसका sum 90 degree होगा, यह मैं बताया था ना, दो angle का sum 90 degree हो, तो देखिए, किस-किस angle का sum 90 degree होता है, एक 9 ले लिजिए, 9 के साथ 81 ले लिजिए, यानि cot 9 degree और cot 81 degree, दोनों का angle का sum 90 degree हो रहा है, हो रहा है ना, इस दोनों का sum, इसका, इसका, अब फिर rest, देखिए, rest क्या बचा होगा है, cot 27 degree, and cot 63 degree, इस दोनों का sum, angle का sum भी 90 degree है, और इस दोनों के angle का sum भी 90 degree है, मैं आपको बता चुका हूँ, जब angle का sum 90 degree हो, so quad theta 1 और theta 2 का product भी 1 और 10 theta 1 10 theta 2 का product भी 1 so इस दोनों का product कितना हो जाएगा 1 होगा multiply और इस दोनों का product भी कितना होगा 1 so 1 multiply 1 equal to 1 so answer क्या हो जाएगा 1 यानि option D clear है इतना आप क्यों करेंगे आप यहीं पर देख लिजे इस दोनों का sum 90 degree हो रहा है तो one value इस दोनों का sum भी 90 degree हो रहा है so one इसका भी होगा दोनों को product कराएगा तो one ही आएगा clear इस question को देखिए इसमें देखिए उस pair को खोजिए जिसके angle का sum 90 degree है ऐसा कौन सा pair है यहाँ धान दीजिए इसका value भी 11 degree और इसका value 79 degree है तो जब दोनों को एक साथ रखेंगे तो रखिए यानि 10 11 degree और 10 79 degree और फिर ऐसा pair को खोजी जिसका sum 90 degree है यानि यहाँ pair और यहाँ pair यानि 10 17 degree और 10 73 degree दोनों का देखिए angle का sum 90 degree हो रहा है इस दोनों के angle का sum भी 90 degree हो रहा है और मैं बता चुका हूँ जब दोनों के angle का sum 90 degree हो तो 10 theta 1, 10 theta 2 का product हमेशा 1 होता है इसलिए इसका value भी 1, आप multiply इसका value भी 1 और 1 multiply 1 क्या होगा 1, और option भी होगा के लिए फिर चलते हैं next question की और 10 pi by 8, 10 pi by 12, 10 3 pi by 8, 10 5 pi by 12 minus sine square pi by 6 का value निकालना है इसमें क्या कीजिए, इसको पहले degree में change कर दिए, angle को किसमें change कीजिए degree में और degree में change करने के लिए pi के जगा पर xoc degree रख दिए तो degree में change हो जाएगा, तो pi के जगा पर xoc रखे 10 xoc by 8, xoc में 8 से divide कीजिएगा तो आएगा 22.5 तो इसका value आएगा 10 22.5 अब 10 is pi का xoc, xoc में 12 से 12 से भाग दिजिएगा तो कितना आएगा, पंदर आएगा आएगा ना तो 10 15 degree इसी प्रकार, pi का value 180, 180 को 3 से multiply कीजिएगा तो 5 40 आएगा 5 40 में 8 से divide कीजिएगा तो आएगा 10 67.5 degree और 10, pi में 12 से भाग दिजिएगा, pi का value क्या मैं बताया हूँ, 180 degree 180 में 12 से भाग दिजिएगा तो आएगा 15 और 15 को 5 से multiply कीजिएगा तो आएगा 75 degree अब माइनस, sin square यहाँ आप देखें, sin square में pi by 6, एक pi का value 180, और 180 में 6 से divide कीजिएगा, तो कितना हैगा? 30 degree आएगा तो friend, यहाँ उस pair को खोजना है जिसके angle का sum 90 degree हो, है ना? यह दो pair हमें मिल गया, जिसका angle का sum 90 degree आ रहा है angle का sum 90 degree आ रहा है और दूसा pair, एक यह pair है दूसा यह pair है, इस दोनों के angle का sum भी, कितना रहा है? 90 degree आ रहा है आ रहा है ना? तो मैं क्या बताया हूँ जब angle का sum 90 degree हो तो 10 के 2 pair का product हमें सा 1 होगा सो इसका, इसका product 1 होगा multiply, इसका इसके angle का sum 90 degree हो रहा है इसलिए इसका और इसका product 1 होगा minus, sine 30 का value आप जानते है, 1 by 2 होता है और 1 by 2 का क्या है? square कर दीजे, एक चीज़ ध्यान लखिएगा sine square 30 degree को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ sine 30 का whole square दोनों में कोई अंतर नहीं है दोनों एक ही चीज़ है, clear? अब इसको ज़ाँ solve कर दीजे 1 multiply 1 होगा 1 minus, 1 by 2 का whole square क्या हैगा? 1 by 4 L sim लिजिएगा, तो हैगा 4 minus 1 by 4 solve किजिए, तो इसका value हैगा 3 by 4, तो इसका option होगा D, clear? question form आईए the value of sine square 1 degree sine square 5 degree sine square 9 degree plus sine square 89 degree का value हमें निकालना है friend, एक चीज़ कीए, इसमें बहुँ साला term है, हाना? तो आप एक चीज़ देखिए मैं क्या बताया हूँ, यहाँ पर cot theta 1, cot theta 2 का value भी 1 होता है, 10 theta 1, 10 theta 2 का value भी 1 होता है sine theta 1, 6 theta 2 का value भी 1 होता है, कब जब angle का sum 90 degree हो, राइट ना? यहाँ पर एक चीज़ आप धिहां दखने की ज़वरत है, इस step पर जब भी problem हो ना, तो आप क्या काम केंजी, यहाँ रखिए, sine square 1 यहाँ 1 है, यहाँ क्या है? 89 degree है 89 और 1 मिलकर 90 degree आ रहा है, है ना? लेकिए, एक चीज़ देखिए आप, पहला term और second term, दोनो term में angle के बीच का जो difference है वह 4 है, है ना तो इससे पहले का जो term होगा हुआ, कितना degree का होगा 85 degree का होगा, चुकि 85 और 89 की बीच में 4 का difference है, है ना? 85 आप, पलस 5 मिलकर कितना हो जागा 90 degree हो जागा, इसमें आपको क्या करना होगा साबसे पहले number of terms निकालना होगा, चुकि हमें यह तो पता नहीं है कि इसमें number of terms कितना है यह तो पता नहीं है, चुकि दो अंगल के बीच का difference 4 है, तो मैं number system में बता चुका हूँ, term की संख्या निकालना, so number of terms equal to हो जागा, क्या last term 89 minus first term first term में देखिए last term के अंगल 89 first term के अंगल 1 degree divide by 2 एंगल के बीच का difference कितना है, 5 minus 1, यानि 4 और last में हमें इसमें क्या करेना 8 करेना है, plus 1, right अब इसको just solve कीजिए 89 में 1 को minus कीजिएगा, तो आएगा 88 और divide by 4 plus 1, clear और 88 में first divide कीजिएगा तो आएगा 22 22 plus 1 यानि 23 आप देखिए, यह जो 1 होता हुआ, पेर में होता है किसमें होगा, पेर में सलूसन निकलता है, तो आपको क्या करना है इसको पेर बनाने के लिए 2 से दिभाइड कर दिजिए तो 23 में 2 से जब दिभाइड कीजिएगा तो आएगा 11 यह जा रहे पुनांक, एक बटे 2 आएगा, आएगा न, वही आपका answer होगा, यानि option पुरा solve करने की जोगत नहीं है, सिफ नंबर of terms निकाल दिजिए, उससे दो से भाग दिजिए, तो पेर का पता चल जाएगा, कितना पेर है, तो पेर आएगा, 11, 1 by 2, वही आपका answer होगा फिर चलते हैं, next question की ओर, cos 1 degree, cos 2 degree, cos 3 degree, so on cos 177, cos 178 and cos 179 degree का value निकालना है, तो आप फिर सोचते होगे कि पहले हम number of terms निकालने है, और number of terms निकालके, फिर हम दो से दिभाइड करेंगे, जितना पेर होगा, वही आपका answer होगा, जितना value आएगा, वही आपका answer होगा, लेकिन फ्रेंड एक चीदी हाँ रखने की जबता है, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, सब आपस में product के form में है, और इसके करम में 123 से लेकर 179 degree तक का angle भी आ हुआ हुआ है, फ्रेंड इसमें आप तू देख रहे होगे, इसकी बीच में कहीं कहीं 90 degree है, आएगा कि नहीं आएगा, 1 से लेकर continue ओरे कि कहीं break नहीं है, 1, 2, 3, 0, 179 degree तो बीच में cost 90 degree भी आएगा, आएगा ना, और आप जानते हैं कि cost 90 का value कितना होता है, 0 होता है, होता है ना, यानि cost 90 का value जब 0 हो जाएगा, तो बताएगे 0 को किसी से भी multiply करा देजिएगा, तो value क्या होगा, 0 होगा, चुकि बीच में cost 90 degree है, तो उसका value 0 है, एगा होगा, और सब आपस में product है, तो किसी भी number को 0 से multiply कराईएगा, तो उसका value क्या होगा, 0 होगा, इसलिए इसका option होगा, A, clear, अब चलते है, question number 6, यहाँ पर मैं क्या बताया हूँ, दोनों के angle का sum दिखे 90 degree है, 80 plus 10, 90 degree, 59 plus 31, यहाँ भी 90 लिख दिया हूँ मैं, cost के साथ cosec होना चाहिए,而 2 angle का sum 90 degree होता है, तो इसका value 1 होगा, यहाँ पर इसका angle का sum 90 degree हो रहा है, इसलिए इसका value कितना होगा, यहाँ से यहाँ ते का value 1 होगा, तो 3 multiplied 1 2 multiplied यहाँ देखिए, cos के साथ kojiq होना चाहिए cos के साथ kojiq होना चाहिए और जब cos के साथ kojiq है और दोनों इंगल का sum 90 डिगरी है तो इसका value भी कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा, so 2 multiplied 1 3 multiplied 1 2 multiplied 1, 2 तो इसका value कितना हो जाएगा 5 आनि option D देखने से यह अगर यह आपको मालूम है तो इसका value 1 होगा भरवली आप इसको कर सकते हैं इसका value 5 हैगा कहीं कुछ calculation करने की ज़गत आपको नहीं परेगा So friend यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा होगा Please like, subscribe, share करना नहीं भूलिए साथ साथ notification आइकन को प्रेस कीजिए फिर मिलूगा ने वीडियो के साथ जैहिन